तरौलिग करने औरोने में गिने रास्त आपके घर तके नहीं जाता है और और वो गाड़ी अब भी तो यही थी जिसमें आपके रिश्टदार बैठे वे थे कहां है वो अब कुछ कहते क्यों नहीं है आप कहिए ना चुप क्यों है अरे भाई यह कौन से रस्ते से जा रहे हैं और हमारे पीचे वो गाड़ी थी वो कांगी मडम यह आप क्या कर रही है पागल हो जो क्या हा और यह गन कहा से आही तुमारे पास नीचे रखो इसए मैं कहा रहा हुँ नीचे रखो इसे नहीं मुझे पहले ते शब कह था इसे कहिए जक गाड़ी रोके इसक कहिए के गा Bernard रखके भोकी हैं बोली मछ चलाना बोली मछ चलाना बोली यह सारूंखी में बड़ा मज़ा आया एक दम लाजवाब और खास करके वह गुलाब जम रसीले मज़ा आगया यार बहुत दिनों में ऐसे गुलाब जम नहीं काया थे वाई गॉड़ एक दब डटके गाया बावाब नहीं? ए बस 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 सारूंकी बस बस क्यो? तेरा घर तो आगे है ना? यार पता है मुझे लेकिन तो गर तक क्यो आरा है शोड़ने को? मैं चलते जाओंगा जरा वाक भी हो जाएगा खाना भी अजम हो जाएगा इस टाइम वाई एक मिनाट बस कोई गर्फरेंड का चक्कर तो नहीं है सारूंकी गर्फरेंड का चक्कर तो तेरा होता मेरा नहीं सारे कॉंट्रेक्ट तेरे पास है गुरुदी आप हमाराज और सुन अपनी घर जाना और क्या चरो फिर, मिलते हैं, बाई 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 आराम से लिजाना एड़ बच्चुका है रापका बचाओ पुषे देने मुदाब करो बचाओ बाई जाओ बाई जाओ बाई जाओ बचाली जी जी लोग बचाली जी लोग बचाली जी रहाँ तो यह वही पर उख जाओ एक कदब भी आगे पड़ा है तो नतीजा खराब हो है हमारे रास्ते में टांग मोत अड़ा चुप चाप यहां से निकल कर भाग तुम यहसे लोगों के मामले में टांग अड़ा नहीं मेरा काम है समझे यह हमारे लभड़े मातर तो चप चाप इस फटकी को हमारे अवाले करते हैं और निकले यह से अच्छा नहीं हो रहा तरे लिए तुम लोग ऐसे नहीं मानूगे अभी से बस्तों करने भागो भाग भाई साब आपके पास गन पॉलिस पर काम करते हैं क्या मैं A.C.B. प्रदिमन C.I.D. से गवरामत क्या नहां में तुम्हारा मेरा ना जैस्मीन सर प्ली सर मुझे मेरा घर पहुंचने बहुत सरूरी है सर प्लीस मुझे घर पहुंचा दीचे सर प्लीस गवरामत मैं तुम्हें तुम्हारे खर पहुचा दूँगा O.C.I.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.D.S.E.. सर वो तो शेहर से बाहर हैं सर बाहर कहें? तो लाओ उनका फोन नंबर दो मुझे मैं उने फोन करता हूँ सर नंबर मुझे याद नहीं है सर उनका क्या का? अपने पते का फोन नंबर याद नहीं तुमें ये कैसे हो सकता है? सर आगे से आप प्लीज दाएं तरफ ले लीजे यहाँ पर? हाँ सर वहार रहती हो तु के भी कॉल्नी में? सर आप एक काम कीजे आप यहाँ पर गाड़ी रोग दीजे सर आप मैं चली जाओंगी यह सुन एक मिनेट अरे अखे लिए का जाओंगी सर परैंड neighbor सर선 में आत हुद हाँ तु में छोड़े लिए कि पार रहती हुदा यह सामने की जो गेट है यह उत्या तो गश्यास समनी जो सफेर गलर का जए जार में हर रहती हूद अच्याट है सूंअई हुद मैं झोटाताहू नहँ ने सर इस करना विव हर मत बande सर वैसे भी अब गुंडे मेरे पीछे नहीं पड़े हैं सर वह मेरे पीछा नहीं कर रहे हैं मैं चली जाओंगे सर ठीक है तुझ जाओ लेकिन सुनो जब भी कुछ ज़रूरत पड़े मुझे फोन करना CID Bureau में जी सर, सर वैसे मेरी जान बचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर गुटनाइट समझ में नहाता है चक्कर क्या इस लड़की का यह जस्मिन कुछ तो छुपा रही है मुझसे जलके देखना पड़ेगा उस सफेद घर में सन्ली तो करनी पड़ेगी कोन आया होगा इतने रात को देखो तो कोन है कोन है और यह कोई वक्त है किसी के घर के गंटी बचाने का I'm sorry, देखिए मैं ACP Pratyuman CID से CID से ACP Pratyuman? इस वक्त हमारे कर में मैं सर्फ यह देखने आया था कि जस्मिन ठीक है यह नहीं कौन जस्मिन? अरे वो लड़की जिसे मैंने अभी अभी आपके कॉनली के गेट पर छोड़ा यही पर तो आई वह नहीं सर् यहां पे कोई जस्मिन नहीं रहती है देखिए मैं शायद इस जस्मिन की नहीं नहीं शादी हुई है हाथ में लाल रंगी चूड़िया पहनी थी हरे रंग के कपड़े थी और हाथ में एक काली पर्स भी है उसकी हमने आपको बताया ना सर् हम किसी जस्मिन को नहीं जानते सर् सर हमरा विश्वास कीचिए इस कर में हम दोनों अकेले ही रहते हैं आप में कुछ गलत सुना होगा नहीं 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 मैंने कोई गलत नहीं सुना है उस लड़की नहीं यही एड्रेस बताया था जस्मिन जस्मिन आप कुछ छुपा तो नहीं रहें मेरे से कुछ जूट तो नहीं बोल रहें आप नहीं सर अगर पता चला कि आप जूट बोल रहे थे तो नतीजा अच्छा नहीं होगा समझे दुबारा होंगा गोरेगाउं इस के बी कॉलोनी के बी कॉलोनी हाँ उस कॉलोनी का एक एक गर, एक गली छान मारो एक भी घर नहीं बचना चाहिए अरे वो लड़की जमीन में थोड़ी ने घुज गई है वहीं कहीं चुपके बैठी है मोका मिलते है वहाँ से भागे की टुंड़ो उसे हाँ, जैस्मिन, जैस्मिन नाम है उसका मुझे जल्दी से जल्दी रिपोर्ट रहिए, ओके? फाइन साथ, स्पेशल टीम पर लगा दिया है एक-एक घर सार, एक-एक घर, एक गली बहुत जल्दी पता चल दाएगा समझ भेने आता एक चूटी सी भूल की, मैंने एक चूटी सी भूल उस लड़की की बातों पर भरोसा किया मैं जूट पे जूट बोले जा रही थी और मैं भरोसा किये जा रहा था और फिर गायपी हो गई हो सर, उसे अच्छी तरह से मालूम था कि बचाने बाला और C.I.D. ऑफिसर से भी बचना चाती है इसका मतलब है वो किसी बड़ी मुसीबत में फसी है सर लिकिन अगर मुसीबत में फसी है तो मुझे बताती C.I.D. वालों को बताती ना सर, और सबसे अजीब बात तो ये है कि उसे अपने पती का नंबर तक याद देता सर ये भी हो सकता है किसी गयर कानूनी काम में उनी गुंडों के साथ मिली हुई हो किसी बात को लेके आपस में जगडा हुआ होगा गुंडे पढ़ गये इसके पीछे मागर सर, को उसने आपको KB कॉलनी में चोड़ने के लिए क्यों का होगा कोई तो बज़ह होगी न? कोई तो बज़ह जरूर है दया उस लड़की का कोई ना कोई कोई कोरनी के साथ सर सर, sketch artist आप sketch बन्माएंगे हाँ क्यों? मैंने बन्मा सकता है इस बार मैं विटनेस, शलो लग जाओ अपर, देखिए, कल रात मैंने एक जस्मीन नाम की लड़की को आपकी कॉलनी के गेट पर छोड़ा था, वो लड़की मेरी आखों के सामने इस कॉलनी के अंदर आई, और उसने मुझे ये भी बताया था, कि वो मिस्टर और मिस्स कुमा का कहना है कि वो किसी जस्मीन नाम की लड़की को जानते ही नहीं, आप लोगों मैंसे कोई तो जानता होगा जस्मीन को, हमने तो जस्मीन का कभी नाम भी नहीं सुना सर, आप लोगों मैंसे किसी ने तो सुना होगा, जी नहीं सर, ये कैसे हो सकता, वो लड़की मेरी आखों के सामने कॉलनी के अंदर आई थी देखिए सर हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि कल रात हमारे गर पे जासमीन नान की कोई लड़की नहीं आई थी सर आप हमारी बात पर विश्वास क्यों ने करते हैं सर तो फिर ये लड़की गई तो गई कहां ये देखिए ये उस लड़की का स्केच है क्या आप मेंसे किसी ने भी इस लड़की को देखा है गोर से देखिए और याद करके बताईए कहीं पर तो देखा होगा आप मेंसे किसी ने इस लड़की को या तो कॉलनी के अंदर या पिर कॉलनी के बाहर कहीं आस पास तुम तुमने इस लड़की को देखा है अहां सर देखा है यह मेरे घर के बगल वाले बंगले में ही रहती है अहां सर और इसको जादा बाहर निकलने भी नहीं देते बाहर निकलने नहीं देते क्यों पता नहीं सर किसके साथ रहती है यह अपनी सास के साथ रहती है यह तहां पर रहे थी हूँ, कौनसा बंगला, वो नीला वॉला बंगला, थेंक्यू, है ना बड़ी अजीब बात, इतने सारे लोग इस कॉल्नी में रहते हैं, लेकिन ये जस्मीन को पहचानने वाला सिर्फ एक ही आदमी है, कुछ तो गड़बड जरूर है, जी, जस्मीन आपके किरायदार है ना, वो अपने सास के साथ यहां रहती है, जी, जैस्मीन और उसकी सास कल्पना, दोनों यहीं पर किराय पे रहती थी, रहती थी मक्ली, अब ने रहती, जी जैस्मीन कल राज से घर ही नहीं लोटी, यहां आई है नहीं, जी, नहीं, और उनकी सास कल्पना जी, कल्पना तो सुभा ही छे वज़े चली गई थी, और जब मैंने उससे पूछा यह बैग लेके कहां जा रही हो, तो कहने लगी कुछ काम है, तीन दिन में वापिस आ जाओंगी, च्छा, मतलब यह कल्पना रिरफ चक्कर हो गई है, वैसे, जैस्मीन ने किया क्या है? वही तो हम पता लगा रहे हैं, किस जैस्मीन के साथ कुछ हुआ है, या फिर इस जैस्मीन ने कुछ किया है क्या? वैसे जैस्मीन से आपके पहचान कैसी हुआ? जैस्मीन और कल्पना को एक एस्टेट एजेंट लेकर आया था, और उसी ने एग्रिमेंट बनवाया था, इस इस्टेट एजेंट के डिटिल चाही है मैं, जी, वैसे ये दोनों साज बहू, आपके घर में कौन से कमरे में रहती थी? उस अंदर वाले कमरे में. जी, वैनित, कैसा? जाके कबरा चेक करो अच्छी तरह से. जी, से. वो अग्रिमेंट की कॉपी भी होगी ना, बज उस पर इन दोनों के फोटोग्राफिज भी होंगी? जी. दरा जिकाईए हमें. अभी लाते हूं. ये लेजी. और कुछ बता सकती हैं इन दोनों के बारे में आप? जी, कल्बना बहुत ही विचित्र थी. वो अपनी बहुत जैस्मीन को ना तो कही बाहर जाने देती थी, और ना ही किसी से बात करने देती थी. और उसका पती भी एक दो बार ही आया था उसे मिलने. जी, उसके पती का नाम? अमर. शायद ही यही बताया था. अचा इस जैस्मीन के पती अमर का आप गुलिया बता सकती हैा? जी? से इस जैस्मीन के पती अमर का शकेच्च पनवा लेते हैं. सर, हाँ उन् लोनों का कुछ भी सामान अंदर नहीं. चछा, कुछ भी सामान नहीं छोड़ा? मुझे तो लग था है जस्मीन को यहां पर बंदी बना के रखा गया था सर आपने कहा था ना कि जस्मीन ने नई नवेली दुलहन की तरह चूड़िया पहन रखी थी तो सर उसने हाल ही में किसी मंदिर या मैरेज हौल में शादी की हो हलो सर आप भी हौल बुक कराने आएं जी नहीं दो हफते पहले आपके यह शादी हुई थी अम उसके बारे में पूछताश करने हैं दो हफते पहले की शादी के बारे में पूछताश जी सी आईडी है जी हां इस स्केच को ध्यान से देखिए और बताएए क्या यह वही लड़की है जिसकी शादी दो हफते पहले हुई जी हां सर, इसी की शादी हुई थी, शायद जैस्मीन नाम है इसका हाँ, जैस्मीन, किस लड़के के साथ हुई थी इसकी शादी? उस लड़के का नाम S से शुरू होता है, मैं अभी चेक कर कर बताता हूँ हाँ, सुहान, सुहान वेट्स जैस्मीन सुहान वेट्स जैस्मेन अच्छे इसकी शादी के बारे में कुछ और बता सकते हैं वैसे तो सर यहां जो भी शादी होती है हम उन सब का एक फोटो रख लेते हैं अपने रिकोर्ड्स के लिए तब तो इस शादी की फोटो भी होगी आपके पास हाँ होनी तो चाहिए सर दिखाए 29th ये है सर 29th ये है जैस्मीन का पती सुहान अगर ये आदमी जैस्मीन का पती सुहान है तो पर इस स्केच में कौन है जिसके बारे में जैस्मीन के पडोसियों ने बताया था कि उन्होंने इसे जैस्मीन के घर आते जाते देखा ये तो मैं भी सुच रहा हूँ एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट इस फोटो में वो वाली सास तो है ये नहीं हाँ कितनी अजीब बात है ना साचन अजीब सी बात तो है एक मिनिट ये दूसरा स्केच देखिए इसका नाम कल्पना है इसे आपने शादी में देखा था क्या? नहीं सर ये तो शायद नहीं आई थी अचा इस शादी में कोई अजीब बात हुई थी या फिर कोई अजीब घटना घटी थी? हाँ सर शादी के बाद एक अजीब घटना तो घटी थी क्या? शादी के बाद भी कुछ बाराती यही पर चिपके रह गए यही चिपके रह मतलब? मतलब उन्होंने कमरा खाली करने से मना कर दिया अचा? क्यो? वह कहने लगे, वह किसी का इंतजार कर रहे है जब वो आयेगा, तब वो जाएँगे फिर क्या हो फिर क्या? वो आया और उन्हें समझा बुजा कर ले गया शायद वो वही आदमी होगा इसके लिए वो बाराती इंतजार कर रहे था अच्छे, यह आदमी दिखने में कैसा था? उसने टोपी पहनी थी और काला चश्मा था. कुछ देर यहां खड़ा रहा और फिर किसी को उसने यहां से फोन किया. मतलब इस लैंड लाइन से? जी सर. अच्छे, आपने सुना के फोन पे वो क्या बात करा था? नहीं, सर. अच्छे, इस आदमी ने किस वक्त फोन किया था? यही कोई एक बज रहे थे. एक बजे? तब तो फोन रिकॉर्ड से जरूर पता चल जाएगा कि उसने यहां से किस को फोन किया था. अभिजेत, यह लर्की जस्मी, इसका बहुत बड़ा रैकेट है, यह देखो. अब इसकी शादी की फोटो ही देखो. इसमें यह जो सास बनकर खड़ी है, वो उसकी सास यह नहीं है. और फिर इसका पती बनकर यह जो खड़ा है, सुहान, अगर यह उसका असली पती है, तो फिर वो पती कौन है, जो उससे चुपके मिलने जाता था घर पर? यह शादी भी नकली लग रही है, सर. अगर यह कलपना नाम की आउरत जास्मीन की सास नहीं है, तो फिर यह जास्मीन बहु बनकर उसके साथ के बी कॉलनी में रह क्यों रही थी? क्या दिखाना चाहते थे यह लोगों को? हाँ, कीबी कॉलनी, एक बार यह स्टेट एजेंट आ जायना भी, तो पता चलेगा कैसा पुलिस वेरिफिकेशन किया था उसने इन लोगों का? सर, यह एक बहुत लंबी चोडी प्लानिंग है सर, हमारे साथ दोका हुआ है, मतलब फोन नंबर भी नकली है? यह सर, जास्मीन के पती ने जो फोन नंबर लिख वो भी रख लिये है साथ साथ एड्रेस भी नकली है सर, साथ भी नकली, बहु भी नकली पती भी नकली, फोन नंबर नकली और घर का पता भी नकली, तो बिरे सारे चकर में असली है, क्या? असली यह है सर Mr. Birin State Agent तो तुम हो बो State Agent जिसने कलपना और जस्मिन को केवी कॉलनी वाला धर दिलवाया देखे सर नकली पेपर बनवाय थे पुलीस वेरिफिकेशन में नकली था मुझे ने मालम था सर कि ये मामला C.I.D. तक पहुंच जाएगा जस्मिन कहा है कौन जस्मिन सर मैंने पूछा है जस्मिन कहा है नहीं मालम सर वाट कलपना कहा है कौन कलपना सर बाड़ी दख बाट ये ये कलपना है सर ये कलपना नहीं प्रिया है ये प्रिया है? कलपना नहीं? हाँ सर यह तो पहले से ही प्रिया थी मतलब तुम पहले से ही प्रिया को जानते थी यह बार-बार घर बदलती है और किसी भी घर में जाधा समय तक नहीं रहती और इनको घर कौन दिलवाता था? मैं सर नकली पेपर से उल्चों ननने मुझे इतना पैसा दिया और का कि अपना मूँ बं- रखना अतुम्नी अपना मूँ बं- रखना यह यह ज्यसमीन का क्या चक्कर है Sarah वै ज्यसमीन को नहीं दानता और उसकेर में प्रिया के साथ कौन राता यह भी नहीं मालम sir जब उन्हें अपना घर बतलना होता था तो किराने की दुकान पे मेरे लिए चिठ्थियां छोड़ देती थी कहा है किराने की दुकान सर बब अलो हाँ बोलो कहा किया था वाइट लाइट लाइट एड इजिंसी ओके ठीक है Sir, उस राजशादी के हाल में से उस टेड़े आदमी ने वाइट लाइन्स एड़ एजनसी में फोन किया दस है काम करो, इस किराने की दुकान में जाकर चोंच डालो और वाइट लाइन्स एड़ एजनसी पर छापा मारो आप प्रिया जी का कोई संदेशा है आज? नहीं, आज कोई संदेशा नहीं एकुब ये CID वाले हैं प्रिया जी के लिफाफों ने तो मुझे फशा दिया मतलब? मतलब तुम भी फशने वाले हो, समझे? क्या सा लिफाफों में? मुझे कुछ लिफाफों में? साब आप इनसे पूचिये न, इनको पालूब होगा नहीं सार नहीं सार हाँ? ये लिफाफों की हिरा फेरी कब से कर रहे हो? हाँ? मुझे मत फशाये साब प्रिया जी लिफाफे छोड़ जाती थी और ये साब ले जाते थे बस कभी ये नहीं सोचा? कि आजकल के मोबाइल फोन्स के जमाने में कभी कोई किसी के लिए चिट्री छोड़ता है क्या? और फिर क्यों छोड़ता है? कभी नहीं सोचा? साब, एक बंद लिफाफा रखने भर के लिए अगर महीने में पचीस हजार रुपए मिले तो तो? तुमें पचीस हजार रुपए मिले और तुमने अपने दिवाग पे ताला लगा लिए कभी ये नहीं सोचा के लिफाफा खोल के देखू? उसमें है क्या? साब, आप इनसे क्यों नहीं पूछते हैं? इनको मालूम होगा, मुझे नहीं मालूम साब कुछ आप लोग? हम लोग CID से हैं CID? पर यहां पर क्यों? प्रियाजी यहां रहती है तो हम प्रियाजी को ढूणने आएं आप लोग मेरी मम्मी को ढूण रहे हो पर क्यों? क्या? प्रियाजी तुमारी माँ है? तुमारा क्या नाम है? इलियाना इलियाना क्या यही तुम्हारी माँ? जी, ममी है और ये कौन है? जानते हो इस अरे, ये आपके पस कहां से आया? ये तो मेरे ममी के मैनेजर है, अमर तुम्हारी माता जी का मैनेजर? जी सर्याई सुहान अमर कबसे बन गया? वही तो अच्छो, अच्छो, इस बाकी के दो जिन कौन है? नहीं, इन लोग को मैं नहीं जानती अच्छो, नहीं जानती हो, लेकिन ये तो जानती होगी ना कि तुम्हारी माता जी किराय के घर में रहती है और कुछ-कुछ दिनों में अपना घर भी बदलती रहती है क्या? जया, वो भी नाम बदल बदल कर. क्या बखवास कर रहे हैं आप? आपको पता है आप जस घर में खड़े हैं, ये बंगला मेरी ममी का है. उन्हें किराए के घर पे रहने की क्या जरूरत है? और वो भी नाम बदल कर. Impossible. Impossible या possible. ये तो तुमारी माता जी बताएंगी. का है तुमारी माता जी? वो यॉरप गई है. यॉरप गई है, अच्छा. क्यों किसली है? बिसनिस कि सिल्जिले में? कौन सा बिसनिस? तेक्स्टाइल एक्सपोर्ट का. अच्छा, अच्छा, अच्छा. तो प्रिया जी टेक्स्टाइल एक्सपोर्ट करने लगी है. इलियाने जी आपको ये जानकर दुख होगा कि आपकी मम्मी आपसे छूट बोल रही है. मतलब? मतलब ये कि वो यॉरोप नहीं. यहीं, इंडिया में है. मम्मी इंडिया में ही है? जी हाँ. और पिछले ही हफ़ते इस एस्टेट एजेंट ने आपकी मा को एक फ्लाट दिलवाया था. के भी कॉलोनी में. और वो भी कल्पना के नाम से. कल्पना? मेरी तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है. मम्मी महीने दो महीने में एक आथ बार मुझ से मिलने आती थी. खेर कोई बात नहीं. तुम्हानी मा का फोन नंबर दो होगा तुम्हारे पास? अहां है. तो भी लगाओ फोन. अभी इसी वक्त? याभी इसी वक्त? और जब तक वो फोन नहीं उठाती, तुम फोन लगाती रहोगी. स्पिकर फोन भी आउन करना. घंटी तो बज रही है, मगर ममी फोन नहीं उठा रही. दुबारा लगा. आप जिस नंबर को टायर कर रहे है, वो इससमे स्विच्ट ओफ है. स्विच्ट ओफ? फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है. पहले फोन नहीं उठा रही थी, अब फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है. इस चक्कर क्या है, इलियाना? मैं इसके बारे में क्या कह सकती हो? मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है. सर, शायद प्रिया जी को पता चल गया है कि हम उने ढून रहे हैं. आपर चुपेगी तो चुपेगी कहा? ढून कर तो हम निकालेंगे. इलियाना, तुम्हारी मा एक बहुत बड़ा चक्कर चला रही है. गैर कानूनी चक्कर. और इसलिए तुम इस घर से कहीं भी नहीं जाओगी. मतलब मेरी घर में आप मुझे बंदी बना के रखोगे? वैसा ही समझ लो. हमारा एक सीनियर आफिसर तुम पर कड़ी नजर रखेगा. यहां पर राहूल को न है? जी मैं ही राहूल हूँ. फुन पर आपके मुझे से ही बात हुई थी. आप CID से हैं न? जी हां. कहीं यह कास्टिंग एजेंट तो नहीं जिसने उस दिन काली टोपी और चश्मा लगाया हुआ था. आपने सही कहा, सर. यह रहा वो आदमी. बॉबी. अच्छा. तो तुम हो. तब भी चुड़ो. सर मैं तो खाली कॉडिनेटर हूं, सर. शादी बया में आर्टिस और मॉडल सप्लाई करता हूं, सर. देखो, बावी बाबू. सब को सही सी बताते हो. कि बात क्या है? मैं इस सब. हौल करूँ माना, कि तुम्हारी सारी सप्लाई बंद जाएगे. सम्जाए? बट! सर, मैं तो खाली प्रिया जी के कहने पर आर्टिस और मॉडल सप्लाई क्या करता था बत और बराती. बस, सर. क्या? प्रिया जी के कहने पर? जी, सर. प्रिया जी के कहने पर. ये चक्कर क्या है? इन अकली बरातीयों को क्यों लेकर जाते हो? प्रिया जी के कहने पर इतना पूछने का हग तो मुझे था नहीं लेकिन सर मुझे लगता है प्रिया जी शादी की आड में कुछ और ही कर रही हैं सर तुम्हें कैसे बता? सर वो सर प्रिया जी कहा मिलेंगी? वो नहीं मालूम सर नहीं मालूम नहीं मालूम अच्छा जैस्मिन के शादी में सुहान के जो माबाप बने थे, वो कहां मिलेंगे? सप्रिया का फोन इसी घर से ट्रेस हुआ इस तरह दरवाजा तोड़कर अंदर आने का मतलब? आप लो कौन है साफ? चुप चाप एक तरफ खड़े हो जाए साफ हम नों तो सिर्फ नौकर आजमे हैं साफ चुप! कहा ना चुप चाप एक तरफ खड़े हो जा जल्दी घर की अच्छी तरफ से तलाशी लेगा तलाशी? साफ साफ नहीं साफ साफ यह प्रिया का है कहा है प्रिया? प्रिया जी? अहां, प्रिया जी कहा है बतायो। जल्दी बतायो। कमे अधम को तो घट से बाहर गया, 10 अधा हूंटा हो गया। अधा गंदे बाहर चलिके। कहा हौई। इसि इस मिमबे बतां хватperform कही बताऊ जल्दी। साभ वे कई हमे कुछणी इस नहीं मॉलूमिशे थे। हमनों तो दस वजे आते हैं और शाम को साथ वजे चले जाते हैं साफ सर्थ हाँ यह देखे कंपिस क्या मेरा सर्थ हाँ से देखे तलवारे क्यों तुम्हे तीन लोग थे जो जस्मिन को मारना चाहते थे मेरी आखों के सामने आये ना नहीं साथ विर्फदार करो इन अदी अधन अले साथ आप क्यों पशार है साथ साथ आप अमे इस तरह बशा है अमने कुछ ही लिग ए आप अगे आप हमें इस तरह नहीं पशा सकते आप तुम लोग ऐसे नहीं मान गो या अपने अपनी गन देतो हुमें गन निचे गरो, बागने की सोचो भी मत, चुप जाप वहीं ख़रे रहो, आगे मत दो हो, रुक जाओ, तू लगिन को स्रोलो, राग लगाता हूँ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, बादा लग lagज़ इस वो घरे घंटे मत, बादागी की सकाओ, रुक जाओ, बादाling मतल विनि रुक जयो, पजूसएारी त़िह, बादान मत! चल गाले बाट! ये छोड़ो से! वो शारी बाट! चल बाट काली बाट! चल बाट काली बाट! बाट काली बाट! बाट काली बाट! Damn it! Excuse me. पेखी में अरे, आप यहां कैसे आगए? देखे, प्लीज आप निराश्मत कीजिए. मैं तंग आगया हूँ. प्लीज हमारी मदद कीजिए आप! अरे, आप तो हमारे गले पढ़ रहे हैं! देखे, आप हमें पता चला है कि आप प्रिया जी को जानते हैं! जो सब की शादियां करवा देती है! प्रिया जी? आप जानते हैं ना? जे हाँ! अरे, तो प्लीज हमें मिलवा दीचिए! हमारा चचेरा भाई कब से कुवारा बैठा है उसका भाग ये खुल जाएगा! लेकिन आप है कौन? C.I.D. C.I.D.? आप लोग दूसरों की शादियां करवाते रहें और हमारा ये भाई कुवारा बैठा रहे ये तो बड़े अन्याय की बात है लेकिन सर हम तो बस हम लोग तो बस नकली माबाप बनते हैं शादियों में नकली माबाप और नकली शादी नहीं सर, शादियां जूटी नहीं होती है क्या? इस फोटो में यही दोनों जैस्मिन के लिए नकली माबाप नकली होते हैं हम तो बस सिर्फ वीदी के लिए वहाँ पर बैठ जाते हैं, सर ये बात है, लेकिन नकली माबाप बनके शादियां करवाना जुर्म है, मालूम है ना? हाँ सर, मालूम है और तुम लोग जैस्मिन के घर भी गए थे, सुहान के लिए नकली माबाप बनके जी गए थे, वो लड़की के माबाप को मिलने के लिए गए थे, सर ज़र फोटो दिखाना इस फोटो में यही दोनों जैस्मिन के असली माबाप है ना? हाँ सर यही असली माबाप है कहां रहते यह लो वसाही में पर वो दूला का है तुम्हारा नकली बेटा सुहान सर यकिन मानी हमें कुछ नहीं मालूम उसके बारे में कुछ नहीं मालूम हर बात में मालूम नहीं यह तो मालूम होगा कि वसाही में जैस्मिन के माप आप कहा रहते हैं। एलिया मैम, आदे घंथे पे अपने बैक्स पैक कीजिए। आपको लंडन की फ्लाइट पकड़नी है। और हाँ, प्रिया मैम की ओर्डर से हैं, आपकों से कोई सवाल नी बूझेंगी। अपने बैक्स पैक कीजिए। सुना नहीं आपने, अपने बैक्स पैक कीजिए। तुम्ही आद नहीं आना चाहिए था। क्यों? क्या हुआ? यह सब छोड़ो और यह बताओ के जैस्मिन कहा है। जैस्मिन? कौन जैस्मिन? जैस्मिन को नहीं जानते। बताते हो या फिर गोली करूँ सर के हार बार। कुलाबा में छोड़ा था। कुलाबा में कहां पे? बीरा चौक में. बीरा चौक में. Sir, Amar हमारे हाथ लग गया है sir. उसने अभी अभी बताये के उसने जैस्मिन को कुलाबा के बीरा चौक पे छोड़ा है। अरे तुम कुछ बॉल करने रो बेटा! जैस्मिन ठीक तो है ना? कहां है वो? तुम हमें कहां ले जा रहे हो? कुछ बोलो का सरी! यो सुना! कहां लेके जा रहे हो? जैस्मिन के माता पिता को? आप लोग? हम लोग C.I.D. से. हमें भी बता दो कहां है वो? हम सब साथ चले चलते हैं जैस्मिन से बिलने के लिए जैस्मिन से बिलने के लिए कैसी वाती का रहे आप लोग? मुझे कैसे बता होगे कि जैस्मिन कहां है? योट! हमें सब कुछ पता चल चुका है, समझे? ये सब क्या हो रहा है? सीधी तरह से बता दो कहां है जैस्मिन! क्या किया तुम्ने मेरी मेटी के साथ? बोलो! कहां तुपए होते? बोलो! रुख जाओ! रुख जाओ! रुख जाओ, Suhan! Suhan, रुख जाओ! तेखो अपने आपको हमारे हवाले कर तो! हमारे हवाले कर तो! तेखो तुम भाग नहीं सकते! रुख जाओ, Suhan! रुख जाओ, Suhan! तुम्हां को छोड़ दो! वरनार तुम्हारा यह ओफिसर हमेशा के लिए एक दुनिया छोड़ देगा! और इसकी मौत के जिमदार चिंट तुम होगे! चंट जाओ! अगर विनित का एक बाल भी बाका हुआ ना तो तुम मेंसे कोई भी जिन्दा नहीं जागा यहाँ पे! अब तुम्हारे धंकियोज़े डरने अवाले नहीं है सिपी! अगर विनित चाहिए तो, स्वायम को हमारे हवाले कर दो! तुम्हारी किसी के साथ सौधा नहीं करते ही! बल्कि फैसला सुनाती है! बल तुम्हारीיך को सब्सक्ष मेंसेुस को हमारे से। ऐलोडोड़गा एंड़ एंड़। आवंकि तुम्हार अगोड़। स्वान बलीद थे उले मेंसे क्यो sadece समाझ मेंसे क्योंουμεे c У translates Swann, tell me, what is your name? Jasmin! What is Jasmin? Tell me! Fine! Fine? Cotton... Mill! Fine cotton mill? Fine cotton! He's dead. But sir, which cotton mill? There are so many cotton mills in the city. Amit told me that Jasmin left him in the Kulaba. There is one mill in the Kulaba. There is a cotton mill that has been closed. That is the same. You stay here. I'll go there. Abhijit tell me. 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 Sir. Harumara. Samani Malda. Harumara. Harumara da. Harumara. The Nukar. He's a prince in this case. It seems that this is a friend of mine. And if he's a friend of mine, then he will also keep his father in this case. तुर रायम किसकी हो सकती है, चल कर देखना पुरेगा, अभिजीत को बताता हूँ अरे, मेट वक ही नहीं, मेरा अभिजीत को बता हूँ कैसे अरे, मेरा अरे, मता हूँ अरे, मेरा अर्णा आपरिगा अगर मारा मारा श्यक्ताः का में. इक बार या वोटरा चाहिए तो प्रिया का भी पता चल जाएगा। प्रोट से अचारो हो सापको फोन करतें तो यह कि अपार गारीजा कि अच्छ एचारो हुख्छला एसेपी सापका फोनी लग रह रहा एख्यायु आरिफ्साइब कुछ विह आलें हम इस अख्तम नी ओना राका चल्व हम बगर फोन मुझी अरे तु ठीक तु हाए रखा पदानी यार मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है इग उन्दे फागल हो गया है कैसे गारी चला रहा है चक्कर से आ रहा है यार मुझे भी चक्कर आ रहा यार कहीं कहीं तो प्रिजामेड़ भामें बिताफ दश्कार अरा है यार क्षण तो प्रिवार जी अगे तो मर चुका है यह भी मर चुका है यह भी मर चुका है यह भी मर क्या है यह अचाना कि इतनी जल्दी कैसे मर गये एक्सिदेंट तो इतना बड़ा देखने रहा है अब जी एधिए खोन की बा हुष जाओ अब भचा लėओनव तो न फिर को चुका लाओन। कुप को की फबस्तम है की था नावन । कृ घंक शुड शुडी एक्षा को जी फेखने के आसे यह आफ Na क्या अनितिन तो इन तीनों के जहर से मारा गया पर इसब किया किसने होगा और क्यों? क्यों कि उसे मालूम था अगर ये तीनों पकड़े गए तो C.I.D. उन तक पहुंच जाएगी अगर C.I.D. के हर्चाल के बारे मुझा पता कैसे चल रहा है है कौनी आदमी? इससे भी साफ की गाड़ी? सर कहा है? उनका फोन अभी भी लगने रहा सरू किसी परसीबत में है सर अबने आपको आपको बहुत ढूंडा सर वहाँ पे बगर आप आप कहीं मिले ही थी? सर अब हमें लगा की तुम्हें लगा की मैं भी ब्लास में मर गया है हाँ सर इतना बड़ा बलास था सर लाशे ही लाशे पड़ी थी हर तरफ सब जगा धुआ और राग थी लाशे पैचां में नहीं आ रही थी सर सर हमने एक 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 लाश को पलट-पलट के जिखा कि एक कहीं सर अगर आपको कुछ हो जाता तो हम कई के नहीं रहते सर आपके बिना हम लोग जी नहीं सकते सर सर हमारी भी जिंदगी बेकार हो जाती मैं तो वही पर था बस छोड़ा सा दूर था इसलिए तो बजगा हमें अशयारे ज़ए आप मीलिए कैसे नहीं कि बलास के बाद आप काँ छाए गयाते तुम लें देखा ला कितना जबर्द। बलास्ता हो आपको जपापका मेरे तरफ आयो और उँख ऑर गरम गरम आंग ज्यसे चिपक गई मेरे से मेरा दिमागे गुंग गुंग गया, परे तो सूपके तो चिंदे चिंदे हो गया सरम, हमें तो यह भी लगा था कि आप आप ब्लास्ट में गायल हो गया है और उन गुंडे लोगों ने आपको किड्नैप कर लिया है अब इजीत, इतने लोगों अरे उनके साथ कोई गुंडे भीत होते है ब्योची के हलत में मैं जैसे उनके तरफ बढ़ा हो जब भी ब्योरो में आते हैं अब जब भी ब्योरो में आते हैं कुछ ना कुछ आग लगा के निकल जाते हैं CID की इसद के लिए हम लोगों ने अपनी जान की बाजी लगा दी है सर जान की बाजी अपनी जान बचा लो दूसरों के गई भाड में दिखे सर ये बहुत गलत बात है तूम तीनों वहीं पे थे जहां पे ब्लास्ट हुआ थे न? हाँ थे वहाँ पे जितने भी लोग थे उन में से बारा की लाशे मिली हैं और बाकी तीन की हालत ऐसी है कि अब मरे और तम मरे बदमाश तो सारे मर गए मगर ये C.I.D.O. ऑफिसर्स कैसे बच गए? आप क्या चाहते हैं? हमारी विलाश हमाँ पड़ी होती? मैंने पूछा है बलास्ट में वो लोग तो मर गए मगर तुम लोग जिन्दा कैसे बच गए? मतलब हमारी मौत होती तो आपके दिल को ठंड़क पहुंचती हैं? जान की बाजी लगाई थी ना तुमने? हाँ, लगाई थी मगर हमारे वहां पॉस्त ही बलास्ट हो गया था बलास्ट तो हुआ मगर बलास्ट में असल में क्या हुआ वो देखो वहां पे एक CCTV क्यामरा लगावा था बहुत तूर उन्हा तो आप लोग को मालम था ना उन्हें मदमाशुकी मौत कैसे हुई और ACP साब कैसे बचे वो देखो कि अच्छा प्राइब के अच्छा प्राइब के शर्म से निगाएं जोग गई ना सिर उठा के चलने के काबिल ने रहे तुम लोग एके कोना ठून लो और सिर छुपादो उसके अंदर कल से नकाप एन के खूमना किसी को पता नहीं चलना चीए कि तुम लोग CIDA Officers हो सर क्या है तुम नहीं समझोगे अभीजीत तुम नहीं समझोगे तो समझाओ ना तुमारे हाँ पे गन थी और बदमाश जास्मिन को गोली मारने वाले थी तो उसको बचाने के बजाए वहां से निकल लिए तो क्या पंदरा भी इस लोगों को गोली मारता मैं हाँ कम से कम इसत तो बच जाती लड़की को गोली मार दी उन्होंने और ACP प्रदुमन वहां से भाग निकला ये गलत है सर ACP सब पर इल्जाम लगाने से पहले दो बार सोच लिजे सर 25 बार मैंने इस वीडियो को चला के देखा है और चितने बार देखता हूँ यही दिखाई देता है कि जब बहादुरी दिखाने का वक्त आया तो ACP प्रदुमन वहां से ऐसा भागा जैसे कुत्ता दुम दबा के भागता है सिर्फ एक ही जवाब चाहिए बस क्यों भागा केस अभी तक पूरा नहीं हुआ है सर यह बहुत बड़ी साजिश है अगर सब को पता चल गया तो बहुत सारे लोग मारे जाएंगे बड़ी साजिश है तो बता दे क्यों नियो हम सब से अधियों हो भी सर्स है हम से कैसा परदा परदा है सर परदा है हरे को नहीं बता जा सकता हमें भी नहीं सर नहीं अभी नहीं अभी जित यह जो इकना बड़ा इंदर जाल तुमने अपने आसपास बना के रखा था ना एसी भी प्रदुमन वो तूट गया है इस वीडियो से पता चल गया है कि तुमारी बहादुरी सरफ इन ओफिसर्स की वज़े से है जैसे तुम अकेले पड़े निकल भागे तुम्हें C.I.D. छोड़नी पड़ेगी रेजिगनेशन देना ही पड़ेगा I want your resignation Sir Sir यह अब क्या कह रहे है 24 घंटे बस 24 घंटे देता डिसाइड कर लो अपने आप चाना है हिज़त से या जूते खाके चित्रोले चित्रोले प्लाइएज क्रादे आप चानल और भादे निकार्थ अटिकिट्टे आप चानल क्लिक शोविट्टे आपटे जुए जूएट याज़ वचिंट अपाटे आप देए बासचराओिए टाले खाकाटे और यह जित्व पाक्री याँए अजयएवेड आपटेशन झाल झाल